नमस्कार दोस्तों, काफी लोगों को डाउट रहता है कि जो हम कैपिटल गेन कैलकुलेट करते हैं शेयर्स के केस में, म्यूचुअल फंड्स के केस में, तो उस केस में कौन-कौन से एक्सपेंस है जो हमें अलाउ होते हैं। अभी आप जो आपका एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट देख रहे होंगे उसमें वे कंसिडरेशन कुछ अलग आ रहा होगा, जो आपने एक्चुअली सेल किया है उसमें कंसिडरेशन कुछ अलग आ रहा होगा, जिस मार्केट प्लेस से आपने सेल किया है उस मार्केट प्लेस से अगर आप कंप्यूटेशन निकाल रहे होंगे तो सेल प्राइस कुछ अलग आ रही होगी। ऐसे डिफरेंस आपको देखने को मिल रहे होंगे। तो मैं आपको इस video के माध्यम से बताना चाहूंगा कि कौन-कौन से खर्चे आपको अलाउ होते हैं और कौन से खर्चे अलाउ नहीं होते हैं in case of long term capital gain और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, अगर हम लिस्टेड इक्विटी शेयर की बात करते हैं तो। तो इस video में हम लिस्टेड इक्विटी शेयर के खर्चों के बारे में बात करेंगे दोस्तों। video पे आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe करना ना भूलें दोस्तों। तो लिस्टेड इक्विटी शेयर के केस में आपके हर तरीके के एक्सपेंडिचर, चाहे से वो ब्रोकरेज हो, ट्रांसफर से रिलेटेड टर्नओवर चार्जेज हो, स्टैम्प ड्यूटी हो, जीएसटी हो, वो अलाउ होंगे आपको सेल प्राइस में से डिडक्ट करने के लिए। जी हाँ, जो आपका सेल कंसिडरेशन है, ग्रॉस सेल कंसिडरेशन, उसमें से आप लेस कर सकते हो आपके brokerage charges, turnover charges, stamp duty, GST, ये सारे खर्चे आप लेस कर सकते हो। इससे आपके पास नेट सेल प्राइस आ जाएगी, उसके अकॉर्डिंगली आप गेन और लॉस कैलकुलेट कर सकते हैं। क्या आपको अलाउ नहीं होगा? सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स का पेमेंट हुआ है, चाहे सेल पे हो चाहे परचेज पे हो, उसका आपको डिडक्शन नहीं मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स का डिडक्शन नहीं मिलने वाला है। बाकी आपने ट्रांसफर पे कोई ब्रोकरेज दी है, टर्नओवर चार्जेस दिए हैं, स्टैम्प ड्यूटी दी है, जीएसटी दी है, उनका नेट सेल कंसिडरेशन अगर आपको कैलकुलेट करना है तो आप इनको डिडक्ट बिल्कुल कर सकते हो और अकॉर्डिंगली आपका गेन और लॉस कैलकुलेट कर सकते हो। आपके अगर एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट में डिफरेंस है तो प्लीज आप एक बार ये डिफरेंस निकालिए और ये चार्जेस भी देखिए, डेफिनेटली आपको दिखेगा कि कहीं ना कहीं वो डिफरेंस इन चार्जेस की वजह से है। अगर उसके बाद भी कोई बड़ा डिफरेंस रह रहा है तो आपके पास फीडबैक देने का ऑप्शन है उस एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट में। अगर आप लोगों को पता नहीं है एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट क्या है, फीडबैक कैसे दिए जाते हैं, तो video के एंड में मैंने आपसे लिंक शेयर कर दी है। और अब हाँ, अगर आपको लगता है इतने दिन तक तो बहुत लोग शायद नहीं दिखाते होंगे शेयर मार्केट के ट्रांजेक्शन, बट अब ऐसा नहीं होने वाला। अगर आप नहीं दिखाओगे, डिपार्टमेंट के पास ऑलरेडी वो ट्रांजेक्शन है, आपके पास डेफिनेटली नोटिस आने वाला है दोस्तों। तो आप सबको वो ट्रांजेक्शन दिखाने चाहिए और एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट में भी आप हेल्प ले सकते हो कि क्या आपके ट्रांजेक्शन थे। अगर आपको लगता है कि एक्चुअल ट्रांजेक्शन कुछ और है, एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट में कुछ और है, तो आपको क्या करना चाहिए, इसके लिए video के एंड में आपको लिंक मिल जाएगी, आप उस लिंक पे जाके देख सकते हो या ऊपर आई बटन में भी आपको लिंक मिल जाएगा, उसमें आप वो video जाके देख सकते हो दोस्तों। तो अगर आपका डाउट क्लियर हुआ हो एक्सपेंस से रिलेटेड इक्विटी शेयर्स में, लिस्टेड इक्विटी शेयर में, तो video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। मिलते हैं नए video में नई अपडेट के साथ। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।